Hello guys, welcome back. आज की वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है जिसमें हम BCA और बीएससी के '5th sem का जो वोकेशनल सब्जेक्ट है web designing techniques, इसके इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहले आपको ये बता दूँ कि BCA और बीएससी दोनों के लिए यहाँ कंबाइंड है ये, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना कि ये किसके लिए है, ये दोनों के लिए है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं। But again I want to make sure कि भाई आपको पूरा सिलेबस पढ़ना चाहिए, सिर्फ इन टॉपिक्स पर ही डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इन केस कभी इसमें से नहीं आया तो आप सोचें कि भैया इसमें से तो आया ही नहीं, तो आपकी तैयारी पूरी होना चाहिए, बस इन टॉपिक्स को आपको स्किप नहीं करना है। सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यदि हम पहली यूनिट की बात करें तो यहाँ पर आपका एक टॉपिक दिया हुआ है पूरा, इंट्रोडक्शन टू कैनवा। तो कैनवा जो है इसका इंटरफेस का ओवरव्यू, इसके फीचर्स क्या हैं, ठीक है। इसमें डिफरेंट टाइप्स के जो डिज़ाइन फॉर्मेट्स अवेलेबल हैं वो आपको पता होना चाहिए कैनवा के। डिज़ाइनिंग की जो बेसिक्स हैं वो, जिसमें आपके फ़ॉन्ट आ गए, कलर कॉम्बिनेशन आ गए, उसके बाद में आ गया आपका इसी में टेम्पलेट किसको बोल रहे हैं, पोस्टर्स एंड फ्लायर्स, ठीक है, ये आपको कर लेना है इस यूनिट में। और यदि हम इसी में बात करें सेकंड यूनिट की, तो यहाँ पर है आपके पास में एंगुलर जेएस का इंट्रोडक्शन। तो ये यूनिट टोटली आपकी एंगुलर जेएस पर है। तो एंगुलर जेएस का जो आर्किटेक्चर है वो आपको पता होना चाहिए, उसका डायग्राम और उसके डायग्राम में जो कंपोनेंट्स आएँगे उन कंपोनेंट्स का डिस्क्रिप्शन। और इसी यूनिट में यदि हम बात करें तो आपको बेसिक एंगुलर जेएस के जो टैग्स होते हैं वो पता होना चाहिए, और इसमें जो मॉड्यूल्स यूज़ हो रहे हैं वो, डायरेक्टिव्स, और हम यदि बात करें तो एंगुलर जेएस के controllers, understanding the roles of services, कौन-कौन से सर्विसेज हैं उनका क्या रोल है, और आपको उनको ये जो है creating and using services to share data and functionality. तो एंगुलर जेएस में जो भी आपको सर्विसेज यूज़ करने को या क्रिएट करने को मिल रही हैं वो। तो एंगुलर जेएस का ओवरऑल यदि बात करें तो इसका आर्किटेक्चर, उसमें जो एक्सप्रेशन और मॉड्यूल्स है वो, उसके बाद में इसके कंट्रोलर और सर्विसेज, और creating and using services to share data and functionality. तो ये जो चार से पाँच टॉपिक हैं ये आपको इसमें कर लेना है, तो ये आपकी यूनिट कवर हो जाएगी। अच्छा, इस बार आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आएँगे, वोकेशनल में भी आएँगे, तो मैंने एक्सप्लेन कर रखा है पूरा एग्ज़ाम पैटर्न, तो यदि आपने वो नहीं देखी हो वीडियो तो आप उससे गो थ्रू कर लें एक बार। और थर्ड यूनिट पर जब हम आ जाते हैं तो यहाँ पर है आपका डेटा बाइंडिंग एंड स्कोप। तो एंगुलर जेएस में जो डेटा बाइंडिंग है उसका डिस्क्रिप्शन क्या होता है डेटा बाइंडिंग, ठीक है, और एंगुलर जेएस के जो स्कोप्स हैं उसके बारे में, Angular JS, H T T P and table forms. अच्छा, ये जो वैलिडेशन है वो क्या होता है, वैलिडेशन और इसके टाइप्स पूछे जा सकते हैं, तो आपको ये आना चाहिए, ठीक है। फोर्थ यूनिट पे यदि हम आ जाएं तो ये है पूरा आपका राउटिंग और नेविगेशन पे। तो यहाँ पर आपको एंगुलर जेएस में नेविगेशन, उसमें जो भी टैग्स, फार्मूलाज जो भी यूज़ हो रहे हैं वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, जो भी सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं हम। उसके बाद में आपका एंगुलर जेएस का जो राउटर है उसका आपको यूज़ आना चाहिए, उसके लिए क्या कोड लिखना पड़ता है। Creating nested routes and using route parameter. Advance topics की अगर हम बात करें तो यहाँ आपको शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है एंगुलर जेएस के एपीआई पे, सीएसएस और एनिमेशन पे, और एंगुलर जेएस की एप्लीकेशन। तो ऑब्वियसली एंगुलर जेएस यदि हम सीख रहे हैं तो क्यों सीख रहे हैं हम, ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। और यदि हम इसमें एकदम शॉर्ट में बात करें तो यहाँ है आपको creating routes and configuring navigation in Angular JS, एक ये, और creating nested routes using route parameter, और ये जो सीएसएस और एनिमेशन है इसके ऊपर शॉर्ट नोट। अब फाइनली हम आ जाते हैं अपनी पांचवी यूनिट पे। इसमें बूटस्ट्रैप क्या होता है, व्हाट इज़ बूटस्ट्रैप, उसके फीचर्स, उसकी एप्लीकेशन, ये आपको पता होना चाहिए। इसका जो ग्रिड सिस्टम है, लेआउट और नेविगेशन, इसके ग्रिड सिस्टम के बारे में आपको पता होना चाहिए। और यदि हम बात करें तो ये नेव बार के जो कंपोनेंट्स हैं ये पूछे जा सकते हैं। टाइपोग्राफी क्या है ये आपको पता होना चाहिए, उसमें कौन-कौन सी क्लासेस आ जाती हैं।
अच्छा, अब ये जो फॉर्म्स और बटन्स हैं, ये भी कई बार हो सकता है कि आपसे पूछ लें कि फॉर्म्स और बटन्स के टाइप्स बताइए, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपने इतना कर लिया, इसमें बूटस्ट्रैप, उसके फीचर्स, उसको क्यों यूज़ कर रहे हैं, एप्लीकेशंस क्या हैं, उसका लेआउट, नेविगेशन, टाइपोग्राफी के बारे में, फॉर्म और बटन के बारे में इंफॉर्मेशन, यदि इतना कर लिया तो आपकी ये वाली जो यूनिट है ये भी कवर हो गई। सो इतना अगर आप कर लेते हैं तो वोकेशनल कंप्लीट है। और इसका भी जो पूरा पैटर्न रहेगा वो वैसा ही है जैसा मेजर और माइनर का है, और उस पर पूरी वीडियो बना रखी है मैंने, आप उसको देख लें। और यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। All the best with your preparations.